Hello guys, कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी अच्छे होंगे। तो गाइस, आज के वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं AYUSH COUNSELLING 2022 के बारे में। तो गाइस, जैसे कि आप देख सकते हो कि डिफरेंट डिफरेंट स्टेट्स हैं, वो अपनी जो काउंसलिंग है उनको स्टार्ट करते जा रहे हैं और मैं लगातार वीडियोस उनके ऊपर बनाता भी जा रहा हूँ। तो आपको कंटिन्यूस मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करके रखना है, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके रखना है और जिन भी स्टूडेंट्स ने अभी तक हमारा BEING DOCTOR APP download नहीं किया है वो BEING DOCTOR APP download कर लीजिए, क्योंकि वहाँ पर मैंने एक कोर्स लॉन्च किया हुआ है आयुष एंड वेटनरी काउंसलिंग करके। तो उस कोर्स के अंदर आपको कॉलेज की लिस्ट मिलेगी, fee structure, seat matrix, last three years की क्या थी cut off, A I Q state cut off क्या रहने वाली है, फिर उसके बाद में काउंसलिंग प्रोसेस क्या है, क्या होता है, हर स्टेट्स का अलग अलग डॉक्यूमेंट्स कौन कौन से रिक्वायर्ड होते हैं, चॉइस फिलिंग कैसे करनी होती है, सारा सब कुछ रहेगा। ट्वेंटी फोर इंटू सपोर्ट रहेगा आपका, और जो आपको असिस्टेंस किया जाएगा वो टिल काउंसलिंग तक किया जाएगा। और वहाँ पर लगभग आपको उस कोर्स के अंदर हंड्रेड प्लस पी डी एफ्स मिलेंगे सारे कट ऑफ्स के रिगार्डिंग। और गाइज, आपको कंटिन्यूस मेरी जो ये वेबसाइट है बीइंग वैद्य डॉट कॉम, इसी को भी विजिट करते रहना है, क्योंकि जैसे जैसे जिस जिस स्टेट्स की काउंसलिंग वेबसाइट स्टार्ट होती जा रही है उन उन स्टेट्स का हम यहाँ पर बनाते हुए भी जा रहे हैं। तो गाइस, अभी हाल फिलहाल में आप देख सकते हो कि न्यू दिल्ली की AYUSH COUNSELLING स्टार्ट हुई है, गुजरात की AYUSH COUNSELLING स्टार्ट हुई है, उसके बाद में कर्नाटका की AYUSH COUNSELLING स्टार्ट हुई है, और अभी अभी हाल फिलहाल में ANDHRA PRADESH की भी AYUSH COUNSELLING स्टार्ट हुई है। तो आज की वीडियो के अंदर मैं ANDHRA PRADESH की AYUSH COUNSELLING के बारे में बात करने वाला हूँ। तो आप यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर हमने लगभग सारी चीज़ें यहाँ पर हमने प्रोवाइड कर रखी है कि ये जो AYUSH COUNSELLING जो होती है ये, ये किसके अंडर एफिलिएटेड होती है। जैसे कि ये doctor N T R U H S for academic year 2022 and 23 इसको कंडक्ट करवाती है, और ये जो होगी वो M B B S, B D S और आयुष कोर्सेज के लिए होने वाली है। फिर यहाँ पर हमने जो भी, अ, एप्लीकेशन, ऑनलाइन एप्लीकेशन कैसे फिलअप करना है, जो प्रोस्पेक्ट वगैरह, ये सारी चीज़ें हमने यहाँ पर दे भी रखी है। और जो इसका काउंसलिंग शेड्यूल है वो यही है कि 13 तारीख से इसके जो रजिस्ट्रेशन है वो स्टार्ट हो चुके हैं और इसके रजिस्ट्रेशन लास्ट 20 तारीख तक चलने वाले हैं। तो जिन भी स्टूडेंट्स ने अभी तक रजिस्ट्रेशन चा-, नहीं किया है वो रजिस्ट्रेशन कीजिए। और यहाँ पर हमने रजिस्ट्रेशन फीस भी बताई हुई है कि जो रजिस्ट्रे-, रजिस्ट्रेशन फीस जो रहने वाली है वो अप्रॉक्स 3000 तो रहने वाली है ओबीसी और बीसी कैटेगरीज के लिए, और एससी और एसटी कैटेगरीज के लिए जो रजिस्ट्रेशन फीस रहने वाली है वो 2400 के अप्रॉक्स रहने वाली है। फिर एक इम्पोर्टेंट इंस्ट्रक्शंस वगैरह यहाँ पर हमने दिए हुए हैं, ये सारी चीज़ें आप पढ़ लेना वेबसाइट के ऊपर जाकर बीइंग वैद्य डॉट कॉम पर। और कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड हैं ये भी हमने यहाँ पर बता रखे हैं, तो आपको इन चीज़ों को देखना है बीइंग वैद्य डॉट कॉम पे जाके कि कौन-कौन सी चीज़ें हमने यहाँ पर बताई हुई है। फिर यहाँ पर आप जैसे ही नीचे की साइड आओगे तो ANDHRA PRADESH AYUSH colleges information, तो हमने यहाँ पर कॉलेजेस का इन्फॉर्मेशन भी दिया हुआ है, जैसे कि BMS government college कितने हैं? दो कॉलेज हैं जिनमें नंबर ऑफ सीट्स 115 है। BMS प्राइवेट एक है सिर्फ और सिर्फ, जिसमें नंबर ऑफ सीट्स 100 है। फिर BHMS गवर्नमेंट कॉलेज के अंदर तीन कॉलेज है जिसके अंदर नंबर ऑफ सीट्स एक सौ इक्यावन है। और BHMS प्राइवेट कॉलेज चार है जिनके अंदर जो नंबर ऑफ सीट्स है वो 400 है। और एक BUMS एडेड कॉलेज भी है जिसके अंदर 50 सीट है। फिर उसके बाद में नीट की eligibility cut off mark range बताई हुई है हमने यहाँ पर, ये भी आप देख लेना, और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया भी बताया हुआ है। तो गाइज I hope सारी चीज़ें जो है वो आपकी क्लियर हो गई होंगी।
तो यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने सारे स्टेट्स की ऑफिशियल वेबसाइट लिंक दे रखी है। जैसे ही आप राजस्थान के ऊपर क्लिक करोगे तो राजस्थान की AYUSH COUNSELLING की वेबसाइट खुलकर आ जाएगी। तो इस तरीके से आपको इन चीज़ों को ध्यान रखना है गाइस, और इसी तरीके से आपको मेरे यूट्यूब चैनल की कंटिन्यूस वीडियोस देखते रहनी है काउंसलिंग वाली, और हमारे Telegram channel at the rate being doctor NEET को सब्सक्राइब करके रखना है। I hope guys Andhra Pradesh के जितने भी स्टूडेंट्स होंगे उनको सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। और गाइज अगर कोई डाउट रहता है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। इसी तरीके की वीडियोज़ मैं आपके लिए लाते रहूँगा। Thank you दोस्तों मेरी वीडियो देखने के लिए।